नमस्कार, kahanisangrah में हमारे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, आज हम आपको भगवान के बचपन के सखा nisadraj, जो श्रृंगवेरपुर के राजा थे, nisadraj और श्री रामचंद्र जी के प्रथम मिलन की मधुर कथा को संत लोग किस प्रकार से वर्णन करते हैं, हम आपको बताएं। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दर्शकों, nisadraj के पिता महाराज धीराज और चक्रवर्ती सम्राट rajadashrath से बड़ी ही घनिष्ठ मित्रता थी। वे समय समय पर ayodhya आकर अपनी मित्रता का परिचय दिया करते थे। जिस समय माता कौशल्या और पिता दशरथ के यहाँ भगवान श्री राम ने पुत्र रूप में जन्म लिया, तब राजाधिराज बहुत वृद्ध हो चुके थे। फिर भी मित्र होने के नाते पुत्र होने की बधाई देने स्वयं आए। अपने परम मित्र चक्रवर्ती rajadashrath के चारों पुत्रों के दर्शन कर nisadraj को परम सुख की प्राप्ति हुई। परंतु एक तो वह जरा ग्रस्त थे, दूसरे उनका पुत्र निषाद गुह रोज ayodhya आने के लिए मचलता रहता था। जब से पुत्र गुह ने अपने पिता के मुंह से श्री राम की शोभा का वर्णन सुना था, तब से उसका बाल मन अधीर हो गया था। निषाद को अपने पुत्र से आजकल करते करते पांच वर्ष कब बीत गए पता ही नहीं चला। उधर rajadashrath के चारों राजकुमार भी ayodhya की गलियों में बिहरने लगे, अर्थात खेलने लगे थे। एक दिन गुह ने पिता निषाद राज के मुंह ने गुह को ayodhya जाने के लिए आज्ञा दी। गुह के हर्ष का पारावार न रहा। वह अपने साथ चारों भाइयों को उपहार स्वरूप देने के लिए कंदमूल फल, चार जोड़ी रुरु नामक मृग की चर्म से बनी हुई पहनियां बगल में दबाए हुए गुह अवध में आ गए। गुह ने मन में विचार किया कि सबसे पहले सरयू में स्नान कर लूं, फिर राज दरबार में जाकर तीनों भाइयों सहित प्रभु श्री राम के दर्शन करेंगे। यही सोचकर सरयू तट पर उपहार की पोटली रखकर स्नान करने लगे। तभी वो क्या देखते हैं कि चार बालक उनकी उपहार की पोटली खोल रहे हैं और जब तक वे सरयू में स्नान कर बाहर निकले तब तक वे पहनियां पहन चुके थे। केले कंदमूल फल खाकर वे विहार करने लगे। बालक गो स्नान कर वस्त्र धारण कर बालकों के समीप पहुंचे और उन बालकों पर रीझ कर बोले, आप लोग किसके बालक हो? आप लोगों को मालूम नहीं, यह उपहार जिसे तुमने पहन लिया है चक्रवर्ती सम्राट के राजकुमारों के लिए लेकर आया था। बालक के मधुर मुस्कान के साथ बोल पड़े, ओहो, तब तो ये उपहार हमारे लिए ही थे, तो क्या महाराज दशरथ के आप ही राजकुमार हो? वे बोले, सखा, वो महाराज कुमार हम ही हैं। बालक गुह की आंखों में आंसू भर आए, हाथ जोड़ लिए, शीश झुक गया। चरणों में गिरने से पूर्व ही राजकुमार ने हाथों से थाम लिया और चारों राजकुमार अपने नए मित्र को अपने महल की ओर लेकर चलने लगे। राजकुमारों की ऐसी कृपा को देखकर गुह गदगद हो गया और स्वयं rajadashrath भी ऐसे साख्य प्रेम को देखकर आश्चर्यचकित थे। गुह सहित चारों राजकुमारों ने पिता दशरथ को प्रणाम किया और भगवान श्री राम ने अपने नए सखा का अपने पिता को परिचय दिया। दशरथ ने जैसे अपने चारों पुत्रों को गले लगाया, उसी प्रकार गुह को भी हृदय से लगा लिया। महाराज दशरथ ने देखा राम अपने नए मित्र सखा को पाकर कुछ ज्यादा ही खुश थे। उन्होंने अपने नए सखा और गुह ने भी अपने श्री राम पर अपना तन मन न्यौछावर कर दिया था। यह देखकर महाराज दशरथ ने ayodhya में ही उन्हें रोक लिया। गुह को वे यहाँ रहकर सभी राजकुमारों को धन विद्या सिखाएंगे। गुह के लिए तो मानो जन्म रंक जनु पारस पावा। जी हाँ दर्शकों, उन्हें तो गुह को लगा कि मुझे पारस ही प्राप्त हो गया है। एक बार जब वन विहार कर सभी राजकुमारों के साथ गुह लौटे तो सबने देखा श्री रामचंद्र के मुख से गुह का गुणगान सुनकर rajadashrath जी अपने हाथ से गुह को आभूषण पहनाए और गुह को हृदय से लगा लिया। श्रृंगवेरपुर का राजा होने की तभी rajadashrath घोषणा कर देते हैं। श्री राम बन जाते समय श्रृंगवेरपुर आए। उस समय nisadraj गुह वहां के राजा थे। अपने मित्र को वनवासी के भेष में देखकर उन्हें घोर कष्ट हुआ और उन्होंने हाथ जोड़कर प्रभु राम से घोषणा की कि आप यहीं रहें और श्रृंगवेरपुर का में राज्य करें। परंतु श्री राम ने माता पिता की आज्ञा बताकर वनवास का निश्चय बताया।
इस प्रकार दर्शकों, nisadraj shreeram के सच्चे मित्र और परम भक्त थे। श्री राम के प्रति उनकी निष्ठा निष्ठा उस समय पता चली जब भरत को सेना सहित आते देखकर वह युद्ध के लिए तैयार हो गए। जब गुह को भरत जी ने आंतरिक भाव का पता चला तो श्री राम की भांति ही गुह ने उनका भी सत्कार किया। दर्शकों, धन्य है nisadraj गुह और धन्य है उनकी सखा भक्ति। जब वनवास की अवधि पूरी कर श्री राम वापस पुष्पक विमान से लौटे तो भीलों ने कहा, प्रभु श्री राम जी पधारे हैं। तो nisadraj को विश्वास नहीं हुआ। वे उन्हीं के वियोग में व्याकुल होते हुए बोले, मैं फिर से प्रभु राम को पाऊं, ऐसा मेरा परम सौभाग्य कहाँ। उन्होंने इतना कहा ही था कि प्रभु श्री राम उनके सामने आकर खड़े हो गए। nisadraj प्रभु के वियोग में बेसुध थे। जब उन्हें श्री राम का स्पर्श किया तब उन्होंने सच माना। उनके गए हुए प्राण मानो पुनः वापस आ गए। दर्शकों, ये थी श्री राम और nisadraj की प्रीति। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारी नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके।